नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट शेफ धीरज। आज की इस क्लास में हम लोग सीखने वाले हैं हमारी Food Storage के बारे में और ये Culinary Camp का हमारा वीडियो है। हम लोग होटल्स में जॉब करते हैं, रेस्टोरेंट्स में जॉब करते हैं, तो हमारे पास एक वॉक इन होता है। वॉक इन का मतलब होता है एक ऐसा फ्रिज जिसमें कि हम लोग वॉक कर सके, इसलिए ही हम लोग वॉक इन कहते हैं। इसमें आपको कंफ्यूजन नहीं रखना है कि वॉक इन और फ्रिज अलग होते हैं। वॉक इन और फ्रिज दोनों एक ही होते हैं। वॉक इन इसलिए ही बोला जा रहा है कि आप वहाँ पे वॉक कर सकते हैं। अब उसके अंदर आपको आपका सामान कैसे रखना है, हम वही सारी बातें आज इसमें करने वाले हैं इस क्लास के अंदर। आपके फ्रिजेस के अंदर ढेर सारा सामान होता है। हमारे पास हमारा जो खाना पका हुआ खाना होता है, हमारे पास दाल होती है, हमारे पास ग्रेवीज़ हो जाती हैं, हमारे पास चीज़ हो जाता है, बटर हो जाता है, डेयरी प्रोडक्ट हो जाते हैं, ढेर सारी चीज़ें हमारे पास हो जाती हैं। इसके अलावा हमारे पास फ्रूट्स हमारे पास होते हैं, चाहे वो काट के रख दिए हों आपने, चाहे होल फ्रूट्स आपके हों। इसके बाद आपके पास सी फूड आपके पास आ जाता है, प्राउंस है, श्रिम्स है, मसल्स है, क्लैम्स है, ये सारी की सारी चीज़ें। साथ साथ अनेक प्रकार की मच्छियाँ आपके पास आ जाती हैं। उसके बाद बीफ और पोर्क के जो प्रोडक्ट होते हैं, चाहे पोर्क का मीट हो, चाहे उसके जो स्प्राउट्स होते हैं वो हो, या अलग-अलग प्रकार के कट्स हो वो। उसके बाद ग्राउंड मीट हमारे पास हो जाता है, कीमा वगैरह, और साथ में हमारी पोल्ट्री हो जाती है। पोल्ट्री के अंदर हमारा चिकन हमारा आ जाता है, डक हमारा आ जाता है, टर्की हमारा आ जाता है, साथ साथ हमारे अंडे। तो ये सारे के सारे या इस प्रकार की चीज़ें हमारी सारी की सारी आती हैं। इसमें आप देखेंगे कहीं भी मैंने किसी सॉस की बात नहीं करी है, बोटल्स की बात करी है, टिन की बात नहीं करी है, क्योंकि वो हमको फ्रिज में रखने ही नहीं होते, वो फ्रिज से बाहर रखने होते। अगर वो पैक्ड है, अगर वो खुल जाते हैं तो वो किसी ना किसी कैटेगरी के अंदर हमारे ज़रूर आ जाएंगे। तो यही हमको फॉलो करना होता है। यहाँ पे मैंने एक दो तीन चार पाँच छः छः कॉलम्स बना दिए हैं। आ, ये आप देख सकते हैं एक प्रकार की सीढ़ी सी बन गई है। इसी प्रकार से आपको फॉलो करना होता है अपने होटल के फ्रिजेस के अंदर। सबसे पहले जो आपका सेल्फ होता है, अगर आप सेल्फ भी देखेंगे पाँच या छः हमारे सेल्फ या पल्ले होते हैं जो कि आपके फ्रिजेस के अंदर कॉमनली हमको मिल जाते हैं, जिसको कि हम लोग अपनी जो Food Storage रैक्स बोलते हैं, हम बोलते हैं रैक नंबर वन में रख दो, रैक नंबर टू में रख दो, थर्ड में रख दो, ठीक है जी। तो इस प्रकार से चीज़ें होती है। किसी किसी होटल्स में अगर आप देखोगे चार रैक या पांच रैक होते हैं। अगर यहाँ पे अगर आप प्रिपेयर्ड फूड और वेजिटेबल्स एंड फ्रूट्स देखेंगे, दोनों लगभग एक ही हैं, क्योंकि फ्रूट्स भी प्रिपेयर्ड वेजिटेबल हो सकती है या प्रिपेयर्ड फूड हो सकता है। तो जो सबसे ऊपर वाले रैक में हमको क्या रखना होता है, तो ये सारी की सारी बेसिक्स हैं। अब यहाँ पे सबसे पहले ध्यान यही रखना होता है कि किस सेल्फ में क्या रखना है वो तो हम बताएंगे, पर यहाँ भी आपको ये भी समझना ज़रूरी है कि आपके जो फ्रिजेस का टेम्परेचर कितना होना चाहिए। फ्रिजेस का आपका जो टेम्परेचर होगा वो पाँच डिग्री से कम होगा, चार तीन दो एक हो सकता है। पाँच से ऊपर अगर है तो आपको आपके सुपरवाइज़र को आपको बताना है कि भाई हमारा जो फ्रिज है ख़राब होने लग रहा है, सामान ख़राब हो जाएगा अगर ज़्यादा देर टेम्परेचर हमारा पाँच से ऊपर रहेगा, क्योंकि पाँच से ऊपर हमारा danger ZONE हो जाता है। ये सारे के सारे आइटम्स को हमको हमारे सेफ जोन के अंदर रखने पड़ते हैं।
दूसरा, फ्रिजेस के अंदर आप जो भी सामान रखेंगे उनको प्रॉपरली आपको जो टैग लगा के रखना है, कवर तो रखना ही रखना है, ढक के ही रखना चाहिए हमें सारी की सारी चीज़ें। साथ साथ उन पर टैग भी लगाना है कि भाई ये क्या चीज़ है, नाम पता होना चाहिए, क्योंकि जब आप सामान रख देते हो कई बार आपको ये भी पता नहीं चलेगा कि वो कौन सा क्या सामान है, क्योंकि आधी से ज़्यादा चीज़ें देखने में एक जैसी लगती हैं। अगर आप एक चीज़ रख देते हो और उसके ऊपर सिर्फ चीज़ लिख देते हो तो दस प्रकार की चीज़ होती है, और आपके कोई बोलेगा कि भाई वो पर्टिकुलर पार्मेसन चीज़ लेके आओ या पर्टिकुलर कोई प्रोसेस चीज़ लेके आओ तो आप पहचान नहीं पाओगे। तो उन बातों का आपको ध्यान रखना पड़ता है। साथ साथ आपको एक्सपायरी कब होने वाला है, जो भी उसकी सेल्फ लाइफ होती है उसके अनुसार जो भी एक्सपायरी होने वाला है वो सारी की सारी चीज़ें आपको लिखनी होती हैं। इसके बारे में ज़्यादा आप अपने जो सुपरवाइज़र हैं, शेफ़ हैं, एग्जीक्यूटिव शेफ हैं, सू शेफ, उनसे पता कीजिएगा, क्योंकि हर कंपनी की अपनी अलग-अलग पॉलिसीज़ होती हैं, तो आपको ये जानना ज़रूरी है। दूसरा, आपको आपके फ्रिजेस को प्रॉपरली क्लीन करके रखना है, सैनिटाइज करके रखना है, और आप चाहे तो डीप क्लीनिंग भी कर सकते हैं। रोज़ाना तो साफ़ करना ही होता है, बाकी वीक में या आपके पंद्रह दिन में या महीने में आपको डीप क्लीन भी करनी, करनी होती है। तो ये सारी चीज़ें कॉमन हो जाती है। चलिए जी, जो सबसे ऊपर जो पल्ला हो गया, सबसे ऊपर वाले रैक में हमारे प्रिपेयर्ड फूड आएगा। प्रिपेयर्ड फूड के अंदर आपके सारे का सारा ऐसा खाना जो ऑलरेडी प्रिपेयर करके रखा है आपने, कोई करी हो गई, कोई ग्रेवी हो गई, किसी भी प्रकार से आपकी चीज़ें। अब आपके मन में ये भी क्वेश्चन आ सकता है कि आपने और भी कई वीडियो देखी होंगी जिसमें बोला जाता है कि भाई जो ग्रेवी वाले आइटम नीचे रखे जाते हैं या दूसरे आइटम ऊपर रखे जाते हैं, पर वो एक अलग टॉपिक पे हम लोग बात करेंगे करेंगे। यहाँ पे आपको इस तरीके से समझना है, क्योंकि एक ये प्रोसेस है, क्योंकि यहाँ पे जो टेम्परेचर्स होता है हमारे जो फ्रिज का होता है वो सबसे ज़्यादा नीचे सबसे कम होता है। जी हाँ, सबसे नीचे कम होता है, तो उसके अनुसार ये पूरी एक तरीके से पिरामिड बोल दीजिए, सीढ़ी बोल दीजिए, तैयार की गई है। सबसे ऊपर आपका प्रिपेयर्ड फूड रखना है। प्रिपेयर्ड फूड के अंदर आपके डेयरी फूड भी आ जाएंगे, आपकी चीज़ भी आ जाएंगी, ठीक है जी, आपके दूध दही बटर वटर सारे आ जाएंगे, कुक्ड कुक्ड फूड भी आपका यहीं आ जाएगा। दूसरे रैक में आपके फ्रूट्स और वेजिटेबल्स आ जाएंगे, जो भी होल फ्रूट आप ला रहे हैं, एप्पल, बनाना, चीकू वीकू, आम वाम, सब कुछ सब के सब आपके आ जाएंगे। अगर आपके पास सिर्फ पांच सेल्फ है तो एक और दो सेल्फ को आप मर्ज कर सकते हैं, क्योंकि प्रिपेयर्ड फूड और ये हमारे जो फ्रूट्स एंड वेजिटेबल भी आपके आप बोल सकते हैं प्रिपेयर्ड फूड है, क्योंकि एप्पल को सीधा खा लिया जाता है, एप्पल को कुक करने की कोई ज़रूरत नहीं होती है, तो इनको आप एक साथ ही रख सकते हो, पर सेपरेट सेपरेट रखना है और उनको अलग से कवर करके रखना है। इसके बाद तीसरा रैक आपका जो फ़िश और सी फूड का हो जाता है। फ़िश के अंदर आपकी जो भी फ़िश के आपके कट्स हैं, होल फिश हैं, सबको आपको रखना है, पर सेपरेट सेपरेटली उनको अलग-अलग, जो कि हमारे बॉक्सेस हो गए या फिर जिनको कि हम लोग पैंस बोलते हैं, वो सारे के सारे चीज़ें रखना है, ढक के भी आपको उसमें रखना है। इसके बाद यहाँ पे जो चौथा नंबर आ जाता है वो आ जाता है हमारा बीफ और पोर्क का। पोर्क के जो भी आइटम आप ला रहे हैं, बीफ के जो भी आइटम आप ला रहे हैं, बीफ के हम लोग स्टेक्स लाते हैं, ठीक है जी, या फिर हम लोग बीफ का कोई एक स्पेशल पार्ट लेके आ जाता है, टेंडरलॉइन पूरा का पूरा लेके आ जाता है, वो सारी की सारी चीज़ें आपको रैक नंबर चार में रखनी है। साथ साथ पोर्क से रिलेटेड पोर्क चॉप हो गया, पोर्क मीट हो गया, पोर्क नकल्स हो गए, जो भी चीज़ें साथ ही आपको वो भी उसी रैक में रखनी है, पर सेपरेट करके रखनी है, एक साथ नहीं रखना है।
इसके बाद पाँचवें में हमारे ग्राउंड मीट आ जाते हैं। ग्राउंड मीट का मतलब कीमा, क्योंकि कीमा आप बोलेंगे और ज़्यादा डेंजरस होता है, जल्दी से जल्दी इसमें क्रॉस कंटेमिनेशन होता है, क्योंकि यहाँ जितनी भी चीज़ें हम लोग कर रहे हैं सेपरेट हम लोग इसलिए ही कर रहे हैं ताकि एक के बैक्टीरिया दूसरे में ना फैले, दूसरे के बैक्टीरिया तीसरे में ना फैले। इसी इसी वजह से ये सारी की सारी चीज़ों को सेपरेट करके रखा जाता है। ग्राउंड मीट के अंदर बहुत ही जल्दी से क्रॉस कंटेमिनेशन हो सकता है, तो इसलिए इसे हमेशा दूसरे रैक पे ही रखना चाहिए। और सबसे लास्ट में छठे नंबर पे हमको आपके हमारे जो पोल्ट्री होती है, पोल्ट्री के अंदर हमारे चिकन हो गया, डक हो गया, टर्की हो गया, ये सारे के सारे होल है या कट है जो भी हो वहीं पे रखना है। साथ साथ हमारे जो अंडे अंडे हमारे इस रैक पे ही आएंगे। तो इस प्रकार से आपको आपके फ्रिज को अरेंज करना पड़ता हो करना रहता है। यही एक सही सिस्टम्स है आपको फ्रिजेस को अरेंज करने का। बाद में अगर आप कभी शिप वगैरह में भी जाओगे तो यही सारी चीज़ें आपको सिखाई जाती है, यही प्रकार की जो हिराकी बोल दीजिए या पैटर्न बोल दीजिए फॉलो किया जाता है। ऊपर प्रिपेयर्ड फूड है, फ्रूट्स एंड वेजिटेबल है, तीसरे में सी फूड एंड फिश है आपका, फिर आपका पोर्क और बीफ आ जाता है, ग्राउंड मीट आ जाते हैं और सबसे लास्ट में आपका पोल्ट्री और अंडे आ जाते हैं। तो इस वीडियो में Culinary Camp में हमने सीखा कि किस प्रकार से आप अपनी Food Storage कर सकते हैं फ्रिजेस के अंदर। इसी प्रकार से हमारे फ्रीजर के अंदर स्टोरेज अलग होती है या फिर हमारे घर का फ्रिज होता है उसके अंदर अलग होती है, उसके लिए हम लोग सेपरेट वीडियो बताएंगे बनाएंगे। उम्मीद करता हूँ आपको यहाँ पे सारी की सारी चीज़ें ईजिली समझ आ गई होगी और आप अब इसका फॉलो करोगे। कुछ भी क्वेश्चन हो, कमेंट्स हो, नीचे लिखिएगा। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।